स्टापलस के शो नजर में कब क्या हो जाए अब तो ये कहपाना बिल्कुल इंपॉसिबल हो गया है सबसे पहले डायन, उसके बाद एकायन, उसके बाद दो कायन, कभी चड़ेल, तो कभी छलायन इतने सारे विलन्स ने शो में एंटरी ली, तो दर्शक तो हैरान हो ही गए और उसके बाद जब अब एक घोड़ी की एंटरी भी शो के अंदर हो गई है, तो फिर तो भाई कहने ही क्या यहां जलपरी ने भी शो में खूब मजाबान था, मुहना की वापसी भी दर्शकों के एंटर्चेन कर रही है लेकिन सबसे ज़ादा इस समय जो हाइलाइट हो रहा है शो के अंदर वो है पिया का जलपरी अफ्तार पिया जलपरी बन चुकी है और यह जलपरी काफी खुबसूरत लग रही है समंदर के अंदर पिया के सामने कई मुसीबते हैं अब तक समंदर के बाहर जब प्रिथ्वी पर रहती थी पिया तब भी दैविक होने के बावजूद उसे तमान तरह की मुश्किलों का सामना करना पड़ा था और अब समंदर के अंदर गए एक दिन भी नहीं हुआ है और लीजिये पिया के दुश्मन भी बन बैठे एक आदमी जो के समंदर के अंदर चीजों की खोच कर रहा था उसे जलपरी पिया दिग गई और उसने पिया पर निशाना साथ लिया है अब उसका मकसद बन गया है कि वो कैसे भी करकर इस जलपरी को पकड़ ले पिया की ये मुसीबत कब खत्म होगी ये तो अगी हम नहीं कह सकते लेकिन उतका अंश से बचाने पहुँच जाएगा ये हम आपको अश्योर कर सकते हैं अब हिरोईन चाहें समंदर के अंदर हो या फिर समंदर के बाहर हीरो का उसके पास होना और मुसीबतों से उसे बचाना बहर ज़रूरी है शो का ये ट्रैक बहुत बिलचस्प है आपको ये सब कुछ कितना अच्छा लग रहा है टॉप नीज की रिपोर्ट आपको ये वे सकते हैं